Gyan Mantra Home Remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम आप लोगों को बताएंगे कि 1 जुलाई यानी कि आज शनिवार अष्टमी वाले दिन आप लोग सरसों के तेल का दीपक अगर जलाते हैं भगवान के सामने तो आप लोगों को क्या-क्या फल की प्राप्ति होती है। अथवा आप लोग यह भी ध्यान दीजिए कि सरसों के तेल के अलावा अगर आप लोगों को कुछ अनेक प्रकार की परेशानियां हैं तो आप लोग क्या-क्या उपाय करें। अगर आप लोग शत्रुओं से पीड़ित हैं तो सरसों के तेल का दीपक आज आप शाम के वक्त भैरव जी के सामने प्रज्वलित करें। शनि ग्रह की प्रसन्नता के लिए तिल के तेल का दीपक प्रज्वलित करना चाहिए है। जीवन साथी की आयु वृद्धि के लिए महुए के तेल का दीपक आज शाम को आप प्रज्वलित करें अपने घर के पूजा के मंदिर में। राहु केतु ग्रह के लिए अलसी के तेल का दीपक प्रज्वलित करें। किसी भी देवी या देवता की पूजा में शुद्ध गाय का घी या तेल का दीपक अवश्य रूप से प्रज्वलित करना चाहिए है। भगवान गणेश की कृपा प्राप्ति के लिए 3 बत्तियों वाला घी का दीपक प्रज्वलित करें। भैरव साधना के लिए चौमुखी सरसों के तेल का दीपक प्रज्वलित करें। मुकदमा जीतने के लिए पांच मुखी दीपक प्रज्वलित करें। भगवान कार्तिकेय की प्रसन्नता के लिए पांच मुखी दीपक प्रज्वलित करके पूजा करें तो आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी होंगी। यह कार्य आप आज शाम के वक्त अवश्य करें। आप लोगों को भगवान की और शनिदेव की कृपा अवश्य ही प्राप्त होगी। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Gyan Mantra Home Remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।